सो फ्रेंड्स देख सकते हैं लिखा हुआ है उत्तर प्रदेश मेट्रो रेल कोपरेशन लिमिटेड तो दोस्तों यूपी मेट्रो रेल द्वारा एडविटीजमेंट यहां पर जारी कर दिया गया सबी अलग अलग तरह की पोस्ट इसमें आप पर शामिल कर लिगए औल इंडिया केंडिरेट इस विकैंसी को एपलाए कर सकते हैं आप किसी भी राज्य से हैं किसी भी स्टेट से हैं आप लोग इस विकैंसी को आविदन कर पाएंगे इसकी लिए आप लोगों को online application form आपको फ बिसकस करेंगे तो देखिए सबसे पहले पोस्ट है असिस्टेंट मेनेजर सिविल डेपार्टमेंट में सेलरी आपको इतनी मिलेगी इसमें 16 पद हैं सभी केटिग्रीज को मिलाके 16 पद हैं बी बीटा केंडिडेट्स इसमें एपला करें सिविल इंजिनेरिंग में आपके पास आपके क्वालिटिकेशन होना चाहिए 21-28 साल उमर रखे गई Executive Technical की Post यह आप लोगों के रहने वाली है इसके बाद दोस्तों देखिए Assistant Manager Electrical में है सेलरी आपको इतनी मिलेगी इसमें 8 पद शामिल किये गए बी बीटा Candidates आप लोग यहाँ पर होना चाहिए Electrical या फिर Electrical on Electronics डवली ब्रांच और ईयाई ब्रांच वाले Candidate इसमें Apply कर पाएंगे और 21-28 साल उमर आप लोगों के लिए रखे गई इसके बाद Assistant Manager Signal and Telecom में यह पोस्ट है इतना सेलरी आपको मिलेगी पांच पद इसमें शामिल कर लिए बी बीटा Candidates आपका होना आप पर जरूरी है Electronics याप है Electronics and Communication तो बीटाइक इंजिनेर जो भी हैं आप लोग यहाँ पर अप्लाय करें 21-28 साल उमर आप लोगों के लिए रखे गई यह भी Executive Technical की पोस्ट रहने वाली है इसके बाद Assistant Manager Accounts के लिए इतने सेलरी पैकेज आपको दी जाएगी अंडे दर्फ में एक ही पद शामिल किया गया 21-28 साल उमर रखे गई CA होना इसमें आप लोगों को जरूरी बोला गया है Non-Technical यह पोस्ट आप लोगों के लिए रहेगी इसके बाद दोस्तों देखिए Non-Executive Category की पोस्ट भी अलग से इसमें शामिल की गई तो बिलकुल देख सकते हैं Junior Engineer Civil के इसमें 43 पद शामिल कर लिए गए Junior Engineer के 49 पद इसमें शामिल की गए Junior Engineer Signal and Telecom के भी पद इसमें शामिल की गए 17 पद यह रहेंगे जो भी आपकी Qualification है सब में 3 साल का आप लोगों से डिप्लोमा मांगा जा रहे है जो भी पोस्ट यहाँ पे सामिल की गई इसी से सम्मधित आपकी Qualification रहना चाहिए तीन वर्ष का आपका डिप्लोमा रहना चाहिए सबी के लिए Age Limit कौमा ने 21 से 28 साल और यहाँ पे Medical Standard भी आपको बता दिया गया इसके बाद Account Assistant की पोस्ट है इसमें 2 पद है Become Candidate इसमें Apply करें Office Assistant के पोस्ट हैस में एक पद है तीन या फिर चार वर्ष का आपको Graduation Course आप लोगों को इसमें चाहिए और 21 से 28 साल उमा रखे गई C1 Medical Standard आप लोगों के लिए रहेगा तो दोस्तों इसकी लिए आप लोगों को Apply करना है और इसका एक्जाम आप लोगों का आगे की process अपना ही जाएगी Apply किस तरीके से करना है इसकी website क्या रहेगी तो देखिए लिखा है Online registration will start from तो online आविदन करना है तो 1 November से आप लोग online application form फिल करेंगे और Last date भी आप लोग आप देख ले 30 November 2022 तो करीब करीब 30 दिनों का समय आप लोगों को दिया जारा फिर आपको admit card release होंगे इसकी date आपको बता दे गई और exam की date भी आपको बता दे गई है और इन तारीकों पे आप लोगों का exam लिया जाएगा तो दोस्तों यदि आपके पास qualification है आप लोग apply करें All India candidate इसमें apply कर सकते हैं आपडेट कैसा लगा जरूब बता है सबसे पहले वीडियो को लाइक कर दे चैनल को भी subscribe करके जरूर रखना आगे और भी updates आपको मिलते रहेंगे वीडियो के नीचे जाए subscribe के right बटन को आप पे click करें और update vacancy का इसी तरीके से आगे भी पाते रहें तो मिलते आप से अगले वीडियो में thank you so much